नमस्कार, मैं हूं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। मिट्टी जैसे ये सपने कितना भी पलकों से झाड़ो ये फिर आ जाते हैं। कितने सारे सपने मैं क्या कहूं किस तरह से मैंने तोड़े हैं छोड़े हैं। फिल्म रॉकस्टार का ये डायलॉग आज भी लोगों की जुबान पर है। इस फिल्म के निदेशक imtiaz ali का जीवन भी फिल्म की इसी डायलॉग की तरह कई खट्टे मीठे राहों से आगे बढ़ता है। कई उतार चढ़ाव के बावजूद आखिर उन्होंने वो सब कुछ हासिल कर लिया जिसकी उन्होंने कभी ख्वाहिश की थी। imtiaz ali का जन्म सोलह जून उन्नीस सौ इकहत्तर में जमशेदपुर में हुआ। हालांकि उनका ताल्लुक बिहार के दरभंगा जिले के एक आम मुस्लिम परिवार से था। उनके पिता का नाम मंसूर अली है, जो कि इरिगेशन विभाग में पदस्थ थे। उनके छोटे भाई आरिफ अली फिल्म डायरेक्टर हैं। imtiaz ali ने प्रीति अली से शादी की थी, लेकिन ये शादी ज्यादा दिन नहीं चल पाई और दो हज़ार बारह में दोनों अलग हो गए। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई पटना के सेंट जेवियर स्कूल से की। आगे की पढ़ाई के लिए वो जमशेदपुर आ गए। यहाँ उन्होंने D B M S school से पढ़ाई पूरी की। जमशेदपुर में वो अपनी आंटी के साथ रहकर अक्सर पास के थिएटर में फिल्म देखने जाया करते थे। यहीं से उनकी फिल्मों में दिलचस्पी शुरू हुई। जमशेदपुर में ही उन्होंने थिएटर करना भी शुरू किया था। बचे हुए समय में वो स्क्रिप्ट लिखने का काम करते थे। आगे की पढ़ाई उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदू कॉलेज से की, जहां वो थिएटर में हिस्सा लिया करते थे। इसके बाद वो मुंबई चले गए, जहां उन्होंने जेवियर इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन में डिप्लोमा का कोर्स किया। उन्होंने शुरुआत में टीवी सीरियल का निर्देशन करना शुरू किया था। उन्होंने जी टीवी के शो कुरुक्षेत्र और दूरदर्शन के शो इम्तिहान का निर्देशन किया। इसके बाद उन्होंने फिल्मों की तरफ रुख कर लिया। दो हज़ार पाँच में उनकी पहली फिल्म सोचा न था सिल्वर स्क्रीन पर रिलीज हुई। एक इंटरव्यू में इस बाबत उन्होंने बताया था कि इस फिल्म को बनाने में उन्हें चार साल का समय लगा था। हालांकि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कोई खास कमाल नहीं कर पाई थी, मगर इस फिल्म को बनाने के दौरान उन्होंने फिल्मों को बनाने की कई बारीकियां सीखी। उन्होंने टेक्निकल और एडिटिंग पार्ट की बारीकी से समझा, जिसके बाद उनकी दूसरी फिल्म जब we met दो हज़ार सात में रिलीज हुई और वो एक ब्लॉकबस्टर हिट साबित हुई। इस फिल्म ने दर्शकों के दिल को छू लिया। इसी फिल्म ने उन्हें बॉलीवुड में पहचान दिलवाई। बाद में इस फिल्म ने कई अवार्ड भी अपने नाम किए। हालांकि बाद में उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि उन्हें जब we met की कहानी बहुत दिलचस्प नहीं लगी थी, पता नहीं कैसे इतने लोगों को ये पसंद आ गई। उनकी अगली फिल्म लव आजकल भी काफी सफल साबित हुई, जिसके बाद उन्होंने रणबीर कपूर के साथ फिल्म रॉकस्टार बनाई, जिसकी कहानी कई लोगों के दिलों में घर कर गई। इम्तियाज का कहना है कि फिल्म रॉकस्टार उनके दिल के सबसे करीब है। इसके अलावा भी उन्होंने कई फिल्में बनाई जो काफी हिट साबित हुई। इतनी सफलता के बाद उन्होंने अपनी खुद की प्रोडक्शन हाउस खोल ली, जिसका नाम विंडो सीट फिल्म है।
इस प्रोडक्शन हाउस की पहली फिल्म हाईवे थी। सूत्रों के मुताबिक उन्होंने हाईवे की कहानी बीस साल पहले ही लिख ली थी। तब आलिया मात्र पांच साल की थी, तो उन्होंने इस फिल्म को बाद के लिए बचा कर रख लिया था। उन्होंने अगली फिल्म तमाशा रणबीर कपूर और दीपिका पादुकोण के साथ बनाई। इस फिल्म की मिली जुली प्रतिक्रिया रही। उन्होंने अगली फिल्म शाहरुख खान और अनुष्का शर्मा को लेकर निर्देशित की। फिल्म का नाम जब हैरी मेट सेजल था। हालांकि फिल्म को लेकर दर्शकों में नकारात्मकता प्रतिक्रिया देखने को मिली, मगर बाद में फिल्म ने ठीक ठाक प्रदर्शन किया। फिर तीन साल बाद दो हज़ार बीस में उन्होंने कार्तिक आर्यन और सारा अली खान को लेकर लव आजकल बनाई। फिल्म ने मिली जुली प्रतिक्रिया हासिल की और इसके साथ ही बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया। इसके अलावा उन्होंने अभिनय में भी अपना सिक्का आजमाया था। उन्होंने अनुराग कश्यप की फिल्म ब्लैक फ्राइडे में याकूब मेनन का किरदार याद किया था। हालांकि एक्टिंग में उनकी पकड़ नहीं जमी तो उन्होंने दोबारा निर्देशन की तरफ रुख कर लिया। उन्होंने कई अवार्ड्स भी अपने नाम किए हैं। दो हज़ार आठ में उनकी फिल्म जब we met को बेस्ट डायलॉग के लिए फिल्मफेयर और आईफा अवार्ड से सम्मानित किया गया था। दो हज़ार बारह में उन्हें लव आजकल के लिए बेस्ट स्टोरी का अवार्ड मिला था। इसी साल उनकी फिल्म रॉकस्टार को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला था। दो हज़ार चौदह में उन्हें फिल्म हाईवे के लिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला था। ये कहानी थी एक आम से घर में पैदा हुए एक ख्वाब देखने और उन्हें पूरा करने की हिम्मत रखने वाले imtiaz ali की। तो कैसी लगी आपको कहानी? एंडिंग सही नहीं है तो कोई बात नहीं, अपनी कहानी है, एंडिंग चेंज कर लेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।